नमस्कार दोस्तों, welcome to AWS mastery course in Hindi. और आज के इस वीडियो में हम लोग समझने वाले हैं कि ब्लॉक लेवल स्टोरेज क्या होता है और ऑब्जेक्ट लेवल स्टोरेज क्या होता है। इसके बारे में हम लोग डिटेल्स में बातें करेंगे नोट्स के माध्यम से, जो कि आपको हेल्प करेगा AWS में मास्टर बनने के लिए। दोस्तों, आपको मैं इन्फॉर्म कर दूं कि AWS के अंदर में जो S3 है बहुत ही इंपॉर्टेंट एक टॉपिक है। जब AWS start हुआ था तभी से S3 अपना जगह बनाए हुए हैं और ये S3 के माध्यम से ही AWS का मैक्सिमम रेवेन्यू मिलता है, राइट। क्योंकि वर्ल्ड में जितने बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशन है, जितने बड़े बड़े वेबसाइट है, जितने बड़े बड़े ऐप्स है, बिहाइंड ऑफ that जो स्टोरेज यूज होता है वो S3 का स्टोरेज यूज होता है क्लाउड में। इसका मार्केट शेयर काफी ज्यादा है और अगर आप इसको मास्टर कर लेते हैं तो आपको तो जॉब पाने में तो हेल्प होगा ही, संग में आप एज अ फ्रीलांसिंग कुछ एक्स्ट्रा टाइम देकर के आप काफी अच्छा अर्निंग जनरेट कर सकते हैं। तो चलिए हम चलते हैं और आपको बताता हूं मैं इन डिटेल्स में। इस वीडियो को जरूर से जरूर अंत तक देखिए ताकि आपका नॉलेज इनहेंस हो सके। और वीडियो के अंत में मैं आपसे पूछूंगा एक क्वेश्चन जो कि इंटरव्यू से रिलेटेड होगा। हर वीडियो के अंदर अंत में मैं एक क्वेश्चन करता हूं जो इंटरव्यू में पूछे जाते हैं, ताकि आपका नॉलेज पढ़ाई के संग संग में और इनहेंस हो सके। तो बने रहे वीडियो के अंत तक और इस वीडियो को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए और वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए। अमेज़न में आपको दो तरह का स्टोरेज प्रोवाइड किए जाते हैं, एक होता है ब्लॉक स्टोरेज और दूसरा होता है हमारा ऑब्जेक्ट स्टोरेज, राइट। चलिए हम समझते हैं one by one every topic के बारे में। चलिए हम समझते हैं ब्लॉक स्टोरेज लेवल क्या होता है। Block storage is a suitable for traditional databases, random read write loads and structured database storage. देखिए, आपको मैं एक सिंपल लैंग्वेज समझाता हूँ। ब्लॉक स्टोरेज मतलब क्या हुआ, जैसे आपका एक लैपटॉप है जिसमें आप वीडियो देख रहे हैं, या आप जिस कंपनी में काम कर रहे हैं वहां पर एक सर्वर है, वहां पर सर्वर के संग में स्टोरेज रखा हुआ है। अब वह स्टोरेज हार्ड डिस्क है आपका। अब क्या हो रहा है कि उस स्टोरेज में आप डेटा सेव कर रहे हैं, राइट। तो वह इसमें जो डेटा सेव कर रहे हैं तो पहला आपका काम कर रहा है ऑपरेटिंग सिस्टम उसमें इंस्टॉल कर रहा है, दूसरा आप उसके अंदर में एप्लीकेशन इंस्टॉल कर रहे हैं, जिस एप्लीकेशन में काम होगा, तो जो ऑपरेटिंग सिस्टम क्या हो रहा है वो हमेशा काम कर रहा है, राइट। एप्लीकेशन जो इंस्टॉल कर रहे हैं हमेशा वहां पर रीड राइट हो रहा है, वो एप्लीकेशन ओपन हो रहा है, क्लोज हो रहा है, रैंडम एक्सेस हो रहा है, राइट। सो इस तरह का जो काम होता है वो होता है ब्लॉक स्टोरेज के अंदर में, इस तरह काम होता है, ट्रांजैक्शनल काम हमको इसको हम बोल सकते हैं। तो ब्लॉक स्टोरेज के अंदर में जो ट्रांजैक्शनल काम होता है उसके अंदर में हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर और बहुत सारे ऐसे ट्रांजैक्शन कॉपी पेस्ट हमेशा होता रहता है। तो इस तरह काम करने के लिए जो हमारा सूटेबल होता है वो होता है ब्लॉक स्टोरेज। तो अभी आप कहेंगे कि जो मेरे लैपटॉप में हार्ड डिस्क है क्या वो ब्लॉक स्टोरेज है? जी हाँ, वो ब्लॉक स्टोरेज है। Block stores divides the data to be stored in every size blocks. For instance, a file can be split into every block before it is stored. देखिए, जब आपका एक फाइल आप बनाते हैं, राइट, वो हो सकता है 1 KB का हो, हो सकता है वो 100 KB का हो, 100 GB का हो, राइट। तो वो फाइल जब बनाते हैं और उस फाइल को जब आप सेव करते हैं यहाँ पर ब्लॉक स्टोर में, तो ब्लॉक स्टोर क्या करता है, उसको डिवाइड कर देता है, एक फाइल को मल्टीपल पार्ट में डिवाइड कर देता है, right. So multiple part, suppose मान लीजिए कि आपके पास एक ब्लॉक स्टोरेज है, अब उसको क्या करेगा कि वो मल्टी पार्ट में उसको डिवाइड कर देगा। चलिए मैं दिखाता हूं कैसे होता है। एक ये आपका फाइल है और क्या हुआ, इस फाइल के अंदर में ये डिवीजन बन गया, देख पा रहे हैं, ये ब्लॉक 1 2 3 4 5 6 7 8 आपका ब्लॉक है। अब आप जब फाइल बना करके डाल रहे हैं यहाँ पर, तो वो फाइल क्या है, कुछ यहाँ पर स्टोर हो रहा है, राइट। फाइल का कुछ पार्ट यहाँ स्टोर हो रहा है, फाइल का कुछ पार्ट यहाँ स्टोर हो रहा है, फाइल का कुछ पार्ट यहाँ स्टोर हो रहा है, राइट। तो ये ब्लॉक में फाइल को, एक फाइल के टुकड़े को, एक अगर 100 MB का फाइल है तो 100 MB का फाइल को इतने टुकड़े में डिवाइड करके अलग अलग जगह के स्टोर करेंगे, एक जगह वो नहीं करेंगे। That is a features of block. अब ऐसे रहने से क्या होता है, आपका जो डेटा जो एक्सेस हो रहा है, रैंडम एक्सेस हो रहा है, आप वर्ड खोल रहे हैं, वर्ड में खोलते खोलते आप MS Excel खोल दे रहे हैं, वर्ड का फाइल खोल रहे हैं, MS Excel का फाइल खोल रहे हैं, तो क्या हो रहा है, आप रैंडम एक्सेस कर रहे हैं, तो उसमें ये काफी हेल्प करता है, correct. One file of data can be stored in different blocks. Block is a small division part of the single storage. मैं बताया एक फाइल आपका डिफरेंट ब्लॉक में स्टोर होगा और ब्लॉक क्या है, एक स्मॉल पार्ट है आपका स्टोरेज डिवाइस का। बहुत सारे ब्लॉक मिलकर के आपका एक स्टोरेज डिवाइस बनता है, right.
जितना बड़ा स्टोरेज डिवाइस आपका होगा, जितना अधिक कैपेसिटी का होगा, उतना ज्यादा उसमें ब्लॉक बनेगा। Data blocks stored in a block storage would not contain metadata. Suppose data created, data modified, content type, etc. File creation date, file size, source, owner, modify date, etc. Block storage में जब भी कोई आप डेटा को स्टोर करते हैं तो उस डेटा का जो मेटा डेटा है वो स्टोर नहीं होता है, राइट, वो उसको कंटेन नहीं करता है। यानी कि फाइल कब बना, फाइल का साइज क्या था, कहाँ से वो फाइल आया, उसका ऑनर कौन है, मॉडिफाई कौन किया, कब मॉडिफाई हुआ, सो इसका पूरा डिटेल्स जो वो हम लोग बोलते हैं मेटा डेटा। फाइल किस तरह का फाइल है आपका, राइट, किसके अंदर में वो क्रिएट किया गया है, तो ये सब जो है डेटा आपका स्टोर यहाँ पर नहीं होता है। जैसे आप कोई भी फाइल के ऊपर राइट क्लिक करते हैं, प्रॉपर्टीज में जाते हैं, तो आपको डिटेल दिखाता है ना, वही डिटेल को हम लोग बोलते हैं meta data, right. Block store only keeps the address means index where the data blocks are stored. It does not care what is in that block, just how to retrieve it when required. देखिए, जब आप ब्लॉक स्टोरेज में क्या होगा, कोई डेटा आप जब रखते हैं तो वह डेटा जो रखा जाता है in the form of index, यानी कि एड्रेस में, कि जो डेटा हमारा है वो डेटा कहाँ पर स्टोर होगा, उसका एक इंडेक्स बनाया जाता है। अब जब हम उसको एक्सेस करना चाहते हैं तो उस इंडेक्स में पहले देखता है कि भाई ये डेटा कहाँ कहाँ पर है। सपोज मैं test.txt file बनाया, अब test.txt file जब मैं सेव किया तो मान लीजिए 5 ब्लॉक में सेव हुआ, तो 5 कहाँ कहाँ पर ब्लॉक है वो जो इंडेक्सिंग होता है और उस इंडेक्सिंग से हमें वापस मिल जाता है डेटा। इस तरह का जो एग्जाम्पल हम देखते हैं वो देखते हैं हमारा इलास्टिक ब्लॉक स्टोर में, EBS में, जिसका हम लोग प्रैक्टिकल इंस्टेंस करते समय किए थे और आने वाले समय में और डिटेल में हम लोग करने वाले हैं। तो आप जब उसमें किए होंगे प्रैक्टिकल तो आपको समझ में आया ही होगा और यहाँ पर आपको और थोड़ा सा नॉलेज क्लियर हो रहा है, राइट। अब थोड़ा हम लोग समझते हैं ऑब्जेक्ट लेवल स्टोरेज के बारे में। Object storage store the files as well as whole and it does not divide them in comparison to block. देखिए, ब्लॉक में क्या हो रहा था कि आपका एक फाइल है उसको मल्टीपल टुकड़ा में टूट करके वो मल्टीपल ब्लॉक में जाकर स्टोर हो रहा है, यानी कि आपका एक स्टोरेज जो है मल्टीपल ब्लॉक प्रोवाइड कर रहा है। बट यहाँ पर ऑब्जेक्ट में क्या हुआ कि जो भी आप डाल रहे हैं फाइल उसको एक ऑब्जेक्ट की तरह वो ट्रीट कर रहा है, ये स्टोरेज ऑब्जेक्ट स्टोरेज। यानी कि आप 1 MB का फाइल अगर स्टोर कर रहे हैं तो उसको एक ऑब्जेक्ट मान रहा है कि भाई एक ऑब्जेक्ट है, और उसको जैसे कि तैसे वहां पर ऐसा ऑब्जेक्ट कर दे रहा है, उसको कोई डिवाइड वगैरह नहीं कर रहा है। यानी कि वहां पर उसको मल्टीपल जैसे जगह में स्टोर कर रहा था और मल्टीपल ब्लॉक में कर रहा था, ब्लॉक स्टोरेज में, यहाँ पर नहीं, यहाँ पर एक ही जगह आपका स्टोर हो जाता है as a object. In object storage an object is the file itself और data itself, its metadata, global unique ID। देखिए यहाँ पर जब आप स्टोर करते हैं कोई भी डेटा, तो मैं तो बोला फाइल तो स्टोर होगा ही होगा संग में, और इसके अंदर में आपको एक मेटा डेटा भी स्टोर होगा कि यूजर कौन क्रिएट किया, कब क्रिएट किया, कहाँ से क्रिएट हुआ, कितना साइज है, किस तरह का फाइल है, राइट। एक डेटा मेटा डेटा आपका स्टोर होता है। और इस ऑब्जेक्ट को जो भी फाइल आप यहाँ पर स्टोर किए हैं उसको एक तो ऑब्जेक्ट यूनिक आईडी मिलता है, ग्लोबल ऑब्जेक्ट यूनिक आईडी, जिस आईडी के माध्यम से इस डेटा को आप वर्ल्ड में कहीं से भी एक्सेस कर सकते हैं। और ये डेटा, ये जो आईडी होता है ये यूनिक होता है, यानी कि वर्ल्ड में जितने सारे जो स्टोर हो रहे हैं वहां पर आपका डुप्लीकेट होने का चांसेस यहाँ पर नहीं होता है, करेक्ट। एक और बात बता दूं, जो ब्लॉक स्टोर था, राइट, ब्लॉक स्टोरेज को आप एक्सेस डायरेक्ट नहीं कर सकते हैं। उसको एक्सेस करने के लिए पहले आपको जो है एक कोई भी वर्चुअल सर्वर को एक्सेस करना पड़ेगा और सर्वर के माध्यम से उसको आप एक्सेस कर सकते हैं। अगर मैं आपको बताऊं सिंपल भाषा में कि आप एक इंटरनल हार्ड ड्राइव खरीद के लेके आए, अब उसके अंदर में आप डेटा रखे हुए हैं ऑलरेडी, तो उस डेटा को एक्सेस करने कैसे करेंगे? आप पहले उस कंप्यूटर के अंदर में लगाएंगे उसको इंटरनल में, लगाने के बाद उसको अपने सिस्टम के माध्यम से एक्सेस करेंगे। बट पेन ड्राइव में कोई डेटा आप रखे हैं, राइट, तो वो जिस कंप्यूटर एक्सेस करना है, जिस कंप्यूटर में जस्ट लगाइए उसको एक्सेस कर लीजिए, राइट। या अभी पेन ड्राइव जो आ रहा है आप मोबाइल से भी एक्सेस कर पा रहे हैं। अभी ऐसे पेन ड्राइव आ रहा है जो कि कनेक्टेड रहता है थ्रू वाईफाई, और उस थ्रू वाईफाई के माध्यम से आप इंटरनेट के माध्यम से भी एक्सेस कर रहे हैं। ऐसे भी अभी डेवलप हो चुका है, right. The object global unique ID is a unique identifier for the object. जो यूनिक आईडी है एक यूनिक आइडेंटिफायर है उस ऑब्जेक्ट के लिए, and it must be unique such as in retrieve Disregarding where its physical storage location. अच्छा, तो ये जो है आपका यूनिक आईडी मिलता है, वो आईडी के माध्यम से एक्सेस कर रहे हैं, तो वह यूनिक आईडी के माध्यम से उसको एक्सेस कर रहे हैं, राइट। सो आप जो है फिजिकल स्टोरेज में आपको जाना नहीं पड़ रहा है भाई फिजिकल स्टोरेज में पहले इंटर करो और करने के बाद मैं उस डेटा को रिट्रीव करूँ। डायरेक्ट आप जो है उस आईडी के माध्यम से एक्सेस कर सकते हैं। Object storage can not be mounted as a drive. आप इसको एज अ ड्राइव जो है माउंट नहीं कर सकते हैं। जैसे ब्लॉक स्टोरेज में क्या कर सकते हैं, एज अ ड्राइव माउंट करते हैं, यहाँ पर एज अ ड्राइव आप माउंट नहीं कर सकते हैं, आप एज अ स्टोरेज इसको यूज कर सकते हैं। बहुत बढ़िया एग्जाम्पल जो आपको जो देख पा रहे हैं यहाँ पर ड्रॉप बॉक्स है, AWS S3 है और फेसबुक का जो स्टोरेज वो है, जो आप जो फोटो क्लिक करते हैं, वहाँ जो फोटो डालते हैं, पोस्ट करते हैं, वो क्या होता है, वो पोस्ट आपका हो रहा है बट स्टोर तो कहीं ना कहीं हो रहा होगा, वो स्टोर होता है अमेजन के S3, right, cloud में स्टोर हो रहा है। तो इस तरह का एग्जाम्पल है। आप ये सब एग्जाम्पल और बहुत सारे एग्जाम्पल है, जैसे आपको गूगल ड्राइव हो गया, राइट, वन ड्राइव हो गया। तो सोचिए कितना ये अधिकतर इंडस्ट्री में वगैरह में यूज हो रहा है, जिससे आप अगर इसको बढ़िया से सीख लेते हैं तो आपका नॉलेज इन्हेंस हो सकता है। और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और आज का जो इंटरव्यू क्वेश्चन है वो है, हम ऑपरेटिंग सिस्टम ब्लॉक स्टोर में इंस्टॉल करते हैं या ऑब्जेक्ट स्टोरेज में इंस्टॉल करते हैं? इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट दीजिए और मिलते चलिए नेक्स्ट वीडियो के साथ। अभी तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपको।